हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जस्ट हर्ब की लिपस्टिक का रिव्यू दूंगी आप लोगों को। ये लिक्विड मैट मिनी लिपस्टिक है। इसकी प्राइस मैं आपको बताऊं तो इसकी प्राइस है सेवन फोर्टी फाइव रुपीज़। ऑफ़र में मे बी मुझे वन फिफ्टी ऑफ था। इसमें हमको मिल रहे हैं फाइव शेड्स हैं इसके अंदर। तो चलिए मैं इसकी Swatches आपको दिखा देती हूँ लगा के। हाँ, ये देखिए कितने प्यारे प्यारे कलर्स हैं ये। ये इससे पहले मैंने शॉर्ट्स में डाला था, वो आपका लिक्विड नहीं था, ये लिक्विड है। तो मैंने सोचा कि आपको इसकी रिव्यू दे दें। तो मैं वन बाय वन इसके शेड्स आपको शो करूँगी अभी। ये सारे कलर्स जो हैं पिंक अंडरटोन के हैं ये, और सारे न्यूड हैं, मतलब ज़्यादा मतलब ज़्यादा डार्क कलर नहीं है इसमें, आपको डार्क नहीं मिलेंगे, एकदम काफ़ी प्यारे प्यारे कलर हैं, एकदम लाइट लाइट शेड्स के हैं। तो मैं सबसे पहले शेड नंबर ये मैं वन आपको दिखाना चाहूँगी। इसके जो सॉफ्ट है, अप्लाई करने में, इसका एप्लीकेशन करने में काफ़ी इजी है ये। ये लिप शेप का बना हुआ है आपको, ये इसके बीच में होल भी है, लिप शेप का बना हुआ है ये। ये, ये आपका ये ये पिंक कलर का है, ये पीच पिंक पिंक कलर का शेड है ये। ओके, सो इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट दिखाती हूँ। ये मुझे पिंक नहीं लग रहा है, ये थोड़ा ब्राउन सा लग रहा है मुझे ये। I hope आपको क्लियर नज़र आ रहा होगा, इसके, इसके शेड्स आपको क्लियर नज़र आ रहे हो। एंड द थर्ड वन, ये तो मुझे पर्पल जैसा लग रहा है, लाइट पर्पल। ये मैं आपको फोर्थ दिखा रही हूँ। टोटल इसमें फाइव शेड्स हैं, तो तीन तो मैंने अप्लाई कर लिया, ये चौथा हो गया ये आपका। ये ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ना। And the last one is आपका पीच कलर सा लग रहा है मुझे ये। पीच नहीं लगा, बट ये पीच है नहीं, बट दिख रहा था बस। ओके, सो ये देखिए क्या ये सारे पिंक अंडरटोन के हैं, न्यू शेड्स हैं, और ये हंड्रेड परसेंट वेगन है आपके। ये सारे प्रोडक्ट आपके जो देखेंगे आप, जस्ट अब क्या होता है ना, आप लिपस्टिक लगाएं आप लिपस्टिक लगाइए लिपस्टिक लगाइए, आप अच्छे लिप्स अच्छे लिपस्टिक में आप इन्वेस्ट करिए, क्योंकि जस्ट Herbs के सारे प्रोडक्ट जो हैं वो हंड्रेड परसेंट वीगन है, पैराबिन फ्री है, केमिकल फ्री है, नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से सारे बने हुए हैं, जो कि आपके लिप्स को डार्क नहीं करेंगे। तो जस्ट जस्ट Herbs के जो है एक्चुअली ये आपका ज़्यादा देर तक जो बोलते हैं कि काफ़ी देर तक टिका रहता है, वो काफ़ी देर तक टिका नहीं रहता है ये। आ, मैंने नोटिस किया है कि अगर मैं कुछ खाती पीती हूँ एक्चुअली तो मैं लिपस्टिक हट जाता है। तो ये आपका तीन चार घंटे अच्छे से चलता है, फिर उसके बाद इसका कलर थोड़ा काफ़ी लाइट हो जाता है। तो ये लॉन्ग लास्टिंग तो मेरे अकॉर्डिंग नहीं है, बट it's okay, आप री अप्लाई कर सकते हो। सो uh, आप इसकी वेबसाइट से इसे ऑर्डर कर सकते हो या अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट में आप ऑर्डर कर सकते हो। और जैसे कि आप देख रहे हैं इनकी इंग्रेडिएंट्स जो है सारे नेचुरल है, स्वीट आलमंड्स भी है इसके अंदर, इसलिए लॉन्ग लास्टिंग नहीं है, बट ये इसके शेड्स काफ़ी ज़्यादा प्यारे हैं। प्राइस प्राइस मुझे काफ़ी रीजनेबल लगे हैं। तो आप जो दूसरे लिपस्टिक लगाते हो जिससे लिप्स काफ़ी डार्क हो जाते हैं, तो आप जस्ट हर्ब की लिप्स लिपस्टिक आप यूज़ कर सकते हो। जस्ट हर्ब की लिपस्टिक काफ़ी अच्छे हैं। Okay, bye.